नमस्कार बागवन भायो मैं हूँ कृष्ण कुमार और आप देख रहे हैं इनसाइड ग्रेट हिमालिया यूट्यूब चैनल तो बागवन भायो आज मैं आपसे बात करना करूँगा अनार पर होने वाली पहली स्प्रे जी हाँ आज 10 माई 2019 है तो अनार पर पहली स्प्रे की जाती है माई के पहले स्प्ता में इस बार क्योंकि चीलिंग आवर्स बहुत ज्यादा रहे लगवग 1400 आवर्स से भी ज्यादा रहे वह तो इस कारण से इस बार अनार के जो फूल है वो इस बार थोड़ा सा पांच या साथ दिन आ रहे हैं तो अभी बिल्कुल सही समय है अनार के फूलों पर स्प्रे करने का क्योंकि अभी अगर अनार के फूलों पर स्प्रे नहीं करते हैं तो फ्रूट बोरर नाम का जो इंसेक्ट है जो अभी बिल्कुल सुक्षिम होता जो की आँखों से नहीं दिखता है वो फूलो का रस पी करके खा करके बहीं पर धीर धीर बड़ा होता है और जब अगर हम स्प्रेय नहीं करेंगे तो यह फूल उसके बार जब ज़ड़ जाएंगे और यहां पर फल का भी कास होगा फूट डेवलिमेंट होगा तो उसमें यह फूट बोरर अंदर से अनार के दाने को अनार हमें यहां पर स्प्रेय करना है जो कि अभी बिल्कुल सही समय है तो स्प्रेय करने के लिए आपको इंसेक्टिसाइड का इस्तेमाल करना है फंगिसाइड का इस्तेमाल करना है और साथ में यह आप चाहें तो उसमें बोरों भी डाल सकते हैं और कोई सा एक अच्छा सा स्ट नियुक्यात नियुक्तिक कर तो ये चार चीज़ें आपको इस्तेमाल करनी है तो सबसे पहले हमी बात करेंगे कौन कौन से दवायान डालना है मैं केवल आपको नाम बताऊंगा उसके ब्रावन नेम आपको विभी इस्तेमाल कर सकते हैं तो किलाल मैं उदारन के लिए आपको कुछ यहां पर नाम बताऊंगा, जैसे इंसेक्टिसाइड के हम बात करें, तो इंसेक्टिसाइड जो अनार के फूलों पर पहले स्प्रे करते हैं, वो इंसेक्टिसाइड है, साइपरमिथरीन 10 EC, या फिर साइपरमिथरीन 25 EC, तो अगर साइपरमिथριन 10 EC है, तो इसको 200ml पानी में इसको इसको इस्तेमाल करना, या यानि 200ml जो इन्सेक्टिसाइड है तेनीजी का, वो आपको एक ड्रम में, 200 l पानी बंवारे ड्रम में डालना है, अगर आपको इस्तेमाल करते हैं, साइपरमिथरीन 25 EC, तो आपको इसका 80 ml, 80ml दबाई के इस्तेमाल करना है 200 लिटर पानी के लिए यानि एक डर्म के लिए इसके अलावा आपको फंगिसाइड के इस्तेमाल करना है जो सिस्टेमिक फंगिसाइड है आप सिस्टेमिक फंगिसाइड के इस्तेमाल करें केवल सिस्टेमिक क्यूंकि फंगिसाइड भी तीन तर अभी पहली स्प्रे में केबल, सिस्टमिक फंगिसाड के स्टमाल करना है, जो की नाम जो है, उसका ब्राण नाम जो है, वो मेविश्टिन करके है, मेविश्टिन आपको डालना है, या आपको 100 ग्राम डालना है, 200 लिटर पानी के लिए, तो इसके अलाबा अगर आप बोरोन चाते हैं, तो बोरोन आप कुछी भी कंपनी के स्टमाल कर सकते हैं, उदारन के लिए बोरोन या बोरेक्स या बोर्ट्रेक के नाम से भी आते हैं, जैसे यारा कंपनी का है, बोरोन है, तो ये बोर्ट्रेक के नाम से आता है, आप इसे भी स्टमाल कर सकते हैं, बोरोन आप तो तो इसके साथ आप अगर आप चाहें तो इसमें आप एक स्टीकर का वी इस्तेमाल जरूर करें जो अच्छा स्टीकर है जो काम कर सकें अगर आप जैसे मैं यहां पर दिखा रहा हूं कि एक एमबे कंपनी का स्टीकर है यह स्टीकर बहुत अच्छा है आप इसका भी इस्तेमाल अभी पहले स्प्रेम कर सकते हैं अगर आप दूसरा स्टीकर भी करना चाहें इस्तेमाल जैके ट्रोन का है या फिर कोई और है आप कोई भी अच्छा सा स्टीकर अपने सहुलियत के इसाप से जो मार्केट में पुलब्द है और जो आपको सस्ता मिलता है जिसकी क्वालिटी अच्छी है बोश्टी कर आप इसमें इस्तिमाल कर सकते हैं अगर आप आपको दिखा रहा हूँ एक फोटो यह मेशतिन है यह सिस्टिमिक फंगी साइड है यह सिस्टम में जाकरके फंगी साइड को फंगोस को और करता है दूसरा इंसेक्टिस ऐड़ चैलेंजर के नाम से यह साइपरमित्रिन 25% EC यह आपको OCML डालना है एक ड्रम पानी अगर आप चाहते हो और यह एमबे कंपनी का APSAT के नाम से All-Purpose Spray Sticker है आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं या कोई इसके लाब कोई भी और Sticker में यहां किसी कंपनी का यहां पर भीगापन नहीं कर रहा हूं या उनकी कोई महशूरी या कोई प्रमोट में कर रहा हूं आप जो चाहे वो आप इस्तेमाल करें तो यह सब Mabistim systemic fungicide Challenger 25 जो की insecticide है और कोई भी अच्छा सा boron डालिया यह boron जो आपको डालना है अगर यह जैसी यारा का है तो आप यहां पर 250 ml एक ड्रम में इस्तेमाल कर सकते हैं और जो Sticker है वो 100 ml आपको 200 ml पानी में इसको डाल करके मिलाना है तो यह एक अच्छा combination है spray के लिए अनार के फूलों पर पहली spray के लिए अच्छा combination है यह आपके insecticide को भी दूर करेगा जो insects हैं जो fruit borer है और जो fungus हैं उसको भी खतम कर देगा तो यह था भायो पहली spray आनार पर आपको मेरा यह पोस्ट अच्छी लगती जानकर अच्छी लगती तो मेरे Inside Great Himalya YouTube चैनल को सब्सक्राइब जूरू करें Thank you